अब इस मैच के पांच हीरो कौन्चे से जीत के ये मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले जीत के हीरो के अगर मैं बात करूँ तो वो रहेंगे मेरी नजर में जोनी बैश्टो ओपनर है और शांदार तरीके से उन्होंने पहले विकेट के पीछे एक इस्टमभी किया था शांदार तरीके से उसके बाद में रन बढ़ाए और नाबाज रहे नोट आउट रहे, 56 गेंदों पाथ 63 रन की पारी खेली, अपनी टीम को आखिर तक जीत दिला कर गए, तीन चोके और तीन छक्के के मदद से उन्होंने ये एक जीत वाली पारी खेली, तो मैं जोनी बैस्ट को अपनी जीत के पाथ हीरो में सबसे पहले रखूँगा, उसके ब दूसरे नंबर पर मैं कप्तान डेविड वोर्नर, क्योंकि डेविड वोर्नर से आज बड़ी उम्मीद है थी, लगातार पिछले 3 मैच हैदराबाद हार रही थी, बड़ा निराश देखा गया था पिछले मैच में भी डेविड वोर्नर को जब वो हार गई थी उनकी टीम, लेकिन आज डेविड वोर्नर ने शांदार तरीके से पार्टनर्सिब करी, वैसे बी जोडी बड़ी शांदार है, आईपेल में सबसे ज्यादा अगर पार्टनर्सिब का बहतर रिकॉर्ड है, तो इन दोनों के साथ है, तो डेविड वोर्नर ने 37 गेंदों पर 37 रन बेशक त्येवहों गई थी तो दूसरे मेरे हीरो रहेंगे डेविड वोरनर। उसके बाद में अगर मैं तीसरे हीरो की servants करूं तो मैं गेंदबाजी पर हूंगा हैदराबाद को जीत मिली और पंजाब की तीम कही न कहीं बड़ा स्कोर खड़ा करने में नाकाम याब रही इसलिए मेरी जीत के हिरो में तीसरे हिरो रहेंगे खलील एहमद चोथे हिरो को पर मैं रखना चाहूंगा नौजवान खिला रही है अभिशेक शर्मा अभिशेक शर्मा ने आज शांदार गेंदबाजी करी बल्लेबाजी का तो उनको मौकर नहीं मिला लेकिन गेंदबाजी में उन्होंने कमाल किया और दो एहम विकेट उन्हो हमेशा ही वैसे वे हैदरावाद के जीत के हिरो रहते हैं लेकिन आज मैं नंबर पाच पर उन्हें रखना चाहूंगा चार ओवर में जनाब ने केवल सत्रा रंग दिये हैं आप समझे कि कितनी शांदार तरीके से गिनबाजी करी किस तरह बांध कर रखा पंजाब के बल्ल अजित खान और अभिशेक शर्मा यह मेरी जीत के पांच हिरों है तो हमें कमेंटर में बता सकते हैं बाकि अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करिए शेर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं